वोलेटाइल बाजार रहा, किसी का लक चला किसी का नहीं चला। उनका पोर्टफोलियो में माइनस थ्री परसेंट के नेट रिटर्न्स। मनीष शर्मा साहब का अच्छा परफॉर्मेंस, पांच परसेंट के पॉजिटिव साइड में रिटर्न्स, लेकिन कयाल साहब इस हफ्ते के विजेता Ashish Kyal के रिटर्न्स हैं साढ़े छह परसेंट के। जिन स्टॉक्स के थ्रू ये अच्छा रिटर्न आया, क्विकली डायरेक्टर साहब वो स्टॉक स्क्रीन पर दिखाइए। तो आपकी स्क्रीन पर आएंगे टीसीआई एक्सप्रेस नौ परसेंट, असाई इंडिया साढ़े चार, त्रिवेणी टर्बाइंस ढाई परसेंट और ब्लू स्टार डेढ़ परसेंट। तो कमजोर बाजार, कमजोर नहीं कहूंगा, वोलेटाइल मार्केट्स में, और हां जाते जाते तो कमजोर ही हो गए थे, अच्छे रिटर्न्स इन स्टॉक्स के थ्रू मोबिलाइज किया गया। कयाल साहब कंग्रेचुलेशंस हफ्ते के विजेता घोषित होने के लिए। पर अब ये वीकली क्लोज वगैरह देख लिया आपने सर, कैसा लग रहा है मार्केट पोजीशन अगले हफ्ते के लिए?
धन्यवाद।
कितना मुश्किल होगा स्टॉक पिकिंग अगले हफ्ते?
बिल्कुल, देखिए ये सप्ताह भी काफी चैलेंजिंग था क्योंकि जिस प्रकार से गिरावट थी बाजार में और मेरा रुख बाय साइड पे था और सभी स्टॉक्स बाय के साइड पे ही दिए, उसके बावजूद भी अगर चले हैं तो मतलब स्टॉक पिकिंग तो बराबर है, लेकिन अगले सप्ताह में अगर आप देखें तो ये वीकली क्लोज जो हुई है वो बहुत समय के बाद में बेरिश वीकली क्लोज हुई है। मेरे ख्याल से करीबन पंद्रह से सत्रह हफ्ते हो गए, उसके बाद पहला क्लोज है जो प्रीवियस वीक लो के नीचे हुआ है। एक और चीज मैं आपका ध्यान वहां ले जाना चाहूंगा, एक अवरली अगर आप चेक करें करीबन पंद्रह से सोलह घंटे हो चुके, एक भी क्लोज अवरली कैंडल पे प्रीवियस अवर के ऊपर नहीं हुई है। तो बाजार का रुख तो सेल में है। चुनिंदा स्टॉक्स को मैं चुनूंगा जो आउट परफॉर्म कर सकते हैं, जो कि मैंने इस सप्ताह भी किया, वो स्टॉक्स में आउट परफॉर्मेंस देखा गया। अगर आप देखें टीसीआई एक्सप्रेस में नौ परसेंट मिल गए, और साथ ही में अगर आप दूसरे स्टॉक जो देखें त्रिवेणी टर्बाइन, असाई इंडिया, तो ये चुनिंदा मिड कैप स्पेस में से जो स्टॉक्स है उसमें बाइंग इमर्ज फिर भी है। ओवरऑल ब्रॉडर मार्केट में सेलिंग थी, लेकिन चुनिंदा स्टॉक्स पे आप ट्रेड करके चल सकते हैं। तो आने वाले सप्ताह में निफ्टी के और अगर बात करें, अगर आज का जो लो लेवल है वो ब्रेक होता है सत्रह छह सौ का, तो मेरे ख्याल से फिर से सेलिंग प्रेशर बन सकता है और पॉजिटिविटी के लिए सत्रह आठ सौ, साढ़े आठ सौ का आंकड़ा ब्रेक करना होगा।
ओके, सत्रह छह सौ है इंपॉर्टेंट स्तर, जो मेरे ख्याल से आज के डेज लोज के आसपास के लेवल्स हैं। एक बार वो लेवल्स ब्रीच हो गए तो दिक्कत बढ़ सकती है, इस बात का ध्यान रखिएगा। सिलेक्शन प्रोसेस थोड़ा सा और कड़ा करना पड़ेगा अगले हफ्ते, आप लोग अगर स्टॉक स्पेसिफिक रुझान पे फोकस करना चाहते हैं। कयाल साहब होंगे आप लोग की मदद करने के लिए अगले हफ्ते भी। कयाल साहब फेस्टिव ग्रीटिंग्स और थैंक यू सो मच सबका पैसा इस वोलेटाइल मार्केट्स में बनवाने के लिए।
Thank you.
इस नोट पर कमाई के अड्डे में इतना ही। ब्रेक ब्रेक के।